कुछ आपके Appendix होंगे, इंडेक्स होंगे, उन चीज़ों पे अपने वो सिग्नेचर करेंगे, साइन करेंगे और उसके बाद ही आपकी जो Internship है कंप्लीट हो पाएगी। इस Internship को ले जाकर आपको सबमिट करना है रीजनल सेंटर पर। यस, नोट कर लीजिए कि स्टडी सेंटर पर जो Internship रिपोर्ट होती है वो सबमिट नहीं होती। Hi, this is Neha and I welcome you all to this video, जिसमें आज हम बात करने वाले हैं IGNOU MA Psychology second year में Internship के बारे में। इस वीडियो में आपको सारे डिटेल्स मिलेंगे, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और हमारे चैनल पर IGNOU के बारे में और भी इन्फॉर्मेशन है, स्पेशली IGNOU MA Psychology के जो स्टूडेंट्स होते हैं, जो कुछ भी डिफिकल्टी वो फेस करते हैं अपने कोर्स के दौरान, उस पर हमने बहुत सारे वीडियोस बनाए हुए हैं। Then please go and find out the one for you. आज हम बात करेंगे क्लिनिकल काउंसलिंग और इंडस्ट्रियल ऑर्गेनाइजेशनल साइकोलॉजी। ये जो सेकेंड ईयर की तीन स्ट्रीम्स होती हैं, इनमें किसी भी एक स्ट्रीम से जब आप Internship करते हैं तो प्रोसेस ज़रूर सेम रहता है, कुछ चीज़ें वेरी करती हैं। मैं तीनों ही ब्रांचेस के लिए आज आपको एक्सप्लेन करूंगी कि आपको Internship कैसे करनी है। एक एक चीज़, छोटी से छोटी बात इस वीडियो में एक्सप्लेन करूंगी, तो पूरा वीडियो को ज़रूर देखिएगा। सबसे पहले जब आप सेकेंड ईयर में आ जाते हैं तो आप इन तीनों में से कोई एक स्ट्रीम ऑप्ट कर लेते हैं। वो क्लिनिकल हो सकती है, वो काउंसलिंग हो सकती है, वो आईओ हो सकती है। तीनों ही में आपको जब Internship करनी होती है तो उनके कोड्स डिफरेंट होते हैं। आपको पता ही है कि यहाँ पे आप लेते हैं zero two five, zero one five, counselling का होता है ज़ीरो टू फाइव और Internship का होता है ज़ीरो थ्री फाइव। ये कोड्स मैं आपको इसलिए बता रही हूँ क्योंकि कोड्स से भी आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं, कई बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। It's a very basic thing. अब हम आगे बढ़ते हैं। Internship एक लॉन्ग प्रोसेस है। टू फोर्टी आवर्स की हमें Internship करनी होती है। टू फोर्टी आवर्स का मतलब हो गया अगर आपने एक दिन में सिक्स टू एट आवर्स से ज़्यादा तो आप किसी organization में नहीं दे पाएंगे, तो उस हिसाब से आपकी Internship जो होती है वो डेढ़ से दो महीने की हो जाती है। इस पर भी डिपेंड करता है कि सैटरडे संडे आपके वर्किंग हो रहे हैं या ऑफ हो रहे हैं। तो ये कम्प्लीटली आपके एक दिन में मैक्सिमम सिक्स टू एट आवर्स ही वर्किंग रहते हैं और इस हिसाब से आपको टू फोर्टी आवर्स टोटल कंप्लीट करने होते हैं। ये हो गया हमारा पहला पॉइंट कि आपको तीनों ही केस में टू फोर्टी आवर्स की Internship करनी होती है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, इस Internship की शुरुआत कैसे करें, हमें क्या स्टेप लेने हैं जिससे हमारा जो Internship का प्रोसेस है वो एक सिस्टमेटिक वे में चले। मैं आपको सबसे पहले एडवाइस करूंगी कि जो आपके पास Internship की हैंडबुक होती है उसको एक बार ज़रूर पढ़ें। वहाँ से आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलती है। उस हैंडबुक में क्लियरली दिया गया है कि आप Clinical psychology के लिए जो Internship करेंगे उसमें आप कहाँ कहाँ से Internship कर सकते हैं, वो कौन कौन से प्लेसेस हैं जहाँ पे आप कर सकते हैं। Similar is for counselling and similar is for IO. IO से करने वाले बहुत कम स्टूडेंट्स होते हैं, लेकिन इसका भी मैं ज़रूर बताऊंगी कि इसमें करना क्या होता है। क्लिनिकल और काउंसलिंग सबसे ज़्यादा चूज़ किए जाने वाले दो स्ट्रीम हैं, उसमें भी टॉप मोस्ट हो जाता है काउंसलिंग, क्योंकि इससे जॉब्स की थोड़ी प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होती है। क्लिनिकल में आगे भी आपको पढ़ना ही पड़ता है MA Psychology क्लिनिकल में करने के बाद।
तो जब हम Internship का की प्रोसेसिंग स्टार्ट करते हैं तो हमारा सबसे पहला स्टेप होता है अपने अपने ब्रांचेस में एक ऐसी organization फाइंड करना जो हमें Internship करना अलाउ करें। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको किसी एक organization में जाना है। जब आप क्लिनिकल की बात करते हैं तो जैसा कि नाम से क्लियर हो रहा है, आपको किसी क्लिनिक में अप्रोच करना है, किसी रिहेबिलिटेशन सेंटर में अप्रोच करना है, या ऐसे सेंटर पे जाकर बात करनी है जहाँ पर क्लिनिकल प्रोसेसेस अप्लाई किए जाते हैं, थेरेपीज दी जाती हैं, ठीक है। इस तरीके के कोई भी organization ड्रग एडिक्शन से रिलेटेड हो सकते हैं, जहाँ पे अब नॉर्मल ह्यूमन बींग्स के ट्रीटमेंट किए जाते हैं। इस तरीके का कोई भी जो organization है, इंस्टीट्यूशन है, अगर आपकी सिटी में अवेलेबल है वेल एंड गुड, अगर नहीं है तो आप दूसरी सिटी में भी उसको ढूंढ सकते हैं। वहाँ जाके आप उनसे पहले बात कर सकते हैं, क्योंकि अगर वो आपको अलाउ करेंगे तभी आपको दूसरे स्टेप की तरफ जाना होगा। तो सबसे पहले आपको करनी होती है, जो कि सिमिलर है तीनों केसेस में, मैं काउंसलिंग में भी अभी बताऊंगी कि आपको पहले जाके फाइंड आउट, पहला स्टेप है फाइंड आउट द organization. अब जब हमने कहा कि हमें organization फाइंड आउट करना है, तो काउंसलिंग में कौन-कौन से organization होते हैं जहाँ पर आप Internship के लिए बात कर सकते हैं। काउंसलिंग के लिए सबसे ज़्यादा होते हैं। काउंसलिंग के लिए आप ऐसे किसी भी सेंटर पे जा सकते हैं जहाँ काउंसलिंग दी जाती है। रिलेशनशिप काउंसलिंग हो सकती है, स्कूल काउंसलिंग हो सकती है, और जितने भी तरह के जहाँ पर भी एक साइकोलॉजिस्ट का यूज़ हो सकता है एज अ काउंसलर, क्योंकि उससे करनी क्या है, टॉक थेरेपी करनी है। और इसीलिए जो काउंसलर्स होते हैं वो वैसे भी जो जनरल हमारे कोई भी organization आप देख लीजिए, वहाँ पे जनरल काउंसलर रखे जाते हैं काउंसलिंग करने के लिए। बट ऐसा कोई organization हो जहाँ पर इतने एम्प्लॉयज़ हों कि आपकी काउंसलिंग की वहाँ पे ज़रूरत हो, ठीक है, तो वहाँ पर आप जाकर अप्रोच कर सकते हैं। उसके बाद आता है आईओ साइकोलॉजी। आईओ का सबसे आसान है, लोगों को लगता है कि आईओ साइकोलॉजी में Internship कहाँ करेंगे, क्या होगा, यही सबसे आसान है। लेट मी टेल यू कि आईओ के लिए आप जा सकते हैं किसी भी होटल में, किसी होटल जो आपके सिटी में होंगे ही डेफिनेटली, वहाँ आप जा सकते हैं। इसके अलावा आप किसी आईटी कंपनी में जा सकते हैं। इसके अलावा आप कोई भी ऐसे छोटे मोटे organization में जा सकते हैं जहाँ पर मैनेजमेंट है। स्कूल हो सकता है, आईओ के लिए स्कूल भी यूज़ होता है। आईओ के लिए आ, कोई भी छोटा organization जहाँ पे प्रॉपर स्टाफ है, वहाँ बस स्टाफ होना वहाँ बहुत ज़रूरी है। ऐसा मिनिमम स्टाफ नहीं, थोड़ा सा स्टाफ इतना हो जिस पर आप बाद में कैसे स्टडी कर सकें। तो पहला स्टेप है कि आपने जब organization फाइंड आउट कर लिया और उन्होंने आपको अलाउ कर दिया, तो अब आपको consent letter, yes let me tell you again कि आपको कंसेंट लेटर लेकर अपने IGNOU के स्टडी सेंटर जाना है। क्या लेके जाना है आपको? Consent letter.
अब करना क्या है इस कंसेंट लेटर का, इसको ले जाकर अपने Academic Counselor के सिग्नेचर कराने हैं, उन्हें बताना है कि हम इस organization में बात कर चुके हैं, हम यहाँ से internship करना चाहते हैं। एक्चुअल में परमिशन आपको यहाँ से नहीं, organization से कम और यहाँ से ज़्यादा मिलनी है। भाई इनका तो पहले अलाउ करना ज़रूरी है ना। अगर फॉर एग्जांपल अगर मेरी कंपनी और मैं नहीं चाहती कि आप मेरा internship करें तो आप ज़बरदस्ती तो कर नहीं सकते, लेकिन अगर मैं चाहती हूँ तो मुझे अपने Academic Counselor जो कि कहाँ पे मिलेंगे, स्टडी सेंटर पे, स्टडी सेंटर पे जब मिलेंगे तो उनसे जाके ब-, उन्हें बताना है। अब ये भी क्वेश्चन आपके पास आएगा, ये कंसेंट लेटर हम कहाँ से लेकर आएँ? ये कंसेंट लेटर आपकी हैंडबुक में है, जो आपकी internship की हैंडबुक है वहाँ पे ये कंसेंट लेटर एक Appendix की फॉर्म में है। वहाँ बहुत सारे Appendix हैं, मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी एक्सप्लेन कर दूँगी, लिख के ऑर्डर में लिख के दे दूँगी कि आपको किस लेटर के बाद कौन सा लेटर लगाना है। लेकिन फ़िलहाल आपको कंसेंट लेटर साइन करवाना होता है एडवांस में। ऑल राइट, अब इसके बाद जब आपका कंसेंट लेटर साइन हो गया, अब आप पहुँचेंगे वापस उसी organization में। उस organization में आप वहाँ का सिस्टम देखेंगे, वहाँ क्या चीज़ें हो रही हैं। यहाँ पे आपको ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी है क्योंकि वहाँ जो भी साइको, जो भी आपके पास साइकोलॉजिस्ट होंगे वो आपको गाइड करेंगे। एक चीज़ और साथ में आपको ध्यान रखनी है कि जब आप किसी भी organization में जाते हैं तो मेक श्योर वहाँ पर आपको कोई सुपरवाइज़ करने वाला हो, जिसे हम कहते हैं agency supervisor. Agency supervisor कौन होता है? Agency supervisor वो पर्सन होता है जो कि, अ, कहना चाहिए कि पेशे से एक साइकोलॉजिस्ट होता है, उस, वो भी साइकोलॉजी में कोई प्रोफिशिएंसी रखता है। अब ये agency supervisor क्लिनिकल और काउंसलिंग में तो मैंडेटरी है। अगर आपको आईओ में यानी जिस organization में आप गए हैं और वहाँ पर कोई agency supervisor नहीं भी मिल रहा है तो कोई भी सुपरवाइज़र आपको कंपनी प्रोवाइड कराएगी। जैसे कि आप मान लीजिए किसी एक, हम कंपनी में गए, आईटी कंपनी में गए, किसी सॉफ्टवेयर कंपनी में गए, किसी भी टाइप की कंपनी में गए जो किसी भी प्रकार का प्रोडक्शन करती है, तो वहाँ आपको agency supervisor के नाम से सिग्नेचर करके वो पर्सन देगा। वो आपका कोई हेड हो सकता है, वहाँ पे थोड़ा, अ, हायर लेवल का हेड हो सकता है। मतलब कंपनी में तो एक हायरार्की होती है ना कि एक सबसे ऊपर एक होता है, फिर उसके नीचे मैनेजर और इस तरीके से चीज़ें होती हैं। तो वहाँ कोई भी जो आपसे थोड़ा सीनियर हो, जिसे अथॉरिटी दी जाएगी कि वो आप पर चेक रखे। आप किसी के organization में घुस के कुछ भी नहीं कर सकते हैं, समझ रहे हैं ना। तो आपको किसी के तो हवाले किया जाएगा, वो जिसके हवाले आपको किया जाएगा वही agency supervisor है। और ये तीनों ही केस में होगा। क्लिनिकल और काउंसलिंग में ये मस्ट है कि वो एक साइकोलॉजिस्ट होंगे। अब खुद ही सोचिए, जब आप किसी क्लिनिक में जाएंगे तो वहाँ तो आपको साइकोलॉजिस्ट मिलेंगे ही ना, राइट। अब आप डेंटिस्ट के पास तो जाएंगे नहीं, क्लिनिक का मतलब है आप ऐसे क्लिनिक, ऐसे एरिया में जाएंगे जहाँ पर, अ, साइकोलॉजिकल ट्रीटमेंट होता होगा, तो हंड्रेड परसेंट वहाँ पे साइकोलॉजिस्ट होंगे। काउंसलिंग में भी ऐसा होगा। अच्छा, काउंसलिंग में हो सकता है अगर आप किसी स्कूल में जा रहे हैं काउंसलर के लिए और आपसे सीनियर कोई वहाँ नहीं है, तो वहाँ पर भी agency supervisor वो पर्सन बन सकता है जो आपको सुपरवाइज करेगा। ओके, उस एजेंसी यानी उस organization का सुपरवाइजर ही agency supervisor कहलाता है। अब आपको क्या करना है इस पूरे प्रोसेस, अब देखिए मान लीजिए कोई organization है जो सिक्स आवर्स के लिए वर्क करती है, सैटरडे संडे ऑफ रहती है, तो आपके उसी हिसाब से टाइम पीरियड बढ़ता जाएगा। आप उस जब आप वहाँ पे वर्क करेंगे, वर्क में आपको क्या करना है, आप एज एन एम्प्लॉई हो गए, एक एम्प्लॉई तो हो गए, आप इंटर्न हो गए वहाँ पर, पर एक एम्प्लॉई जो जो करेगा वो सब कुछ आपको देखना है, करना है, सीखना है। नोट्स बनाते जाइए, हर दिन के नोट्स बनाइए। आज आपने किसके बारे में जाना, आज आपने क्या सीखा, कौन से थेरेपी आपने अप्लाई करनी सीखी, किस तरह से पेशेंट्स आए, हर छोटी से छोटी बात एक डेट वाइज अपनी डायरी में नोट करते चलिए, क्योंकि कुछ चीज़ें तो आपको वहाँ agency supervisor या जो भी सीनियर्स होंगे वो भी नहीं बताएंगे। अपना भी ऑब्जर्वेशन करिए, जितना आपको समझाया जा रहा है, पढ़ाया जा रहा है, बताया जा रहा है, वो तो आप करिए ही, लेकिन उसके अलावा अपना ऑब्जर्वेशन नोट करिए। मैं आपको बता रही हूँ, वाइवा के टाइम पे ये बहुत काम की चीज़ होती है, तो वहाँ तक खैर बाद में पहुँचेंगे। तो अभी हम बात कर रहे हैं कि हमने यहाँ पे ना internship स्टार्ट कर दी, जितना भी हमारा टाइम लगेगा, मैंने कई बार ये बात बता दी है कि टाइम वेरी करेगा, अलग-अलग तरीके से जो होगा वो टाइम हो जाएगा। जब हमारी internship कंप्लीट हो जाएगी उसके बाद हमें लिखनी होंगी टेन case studies. अब हमारा जो यहाँ से राइटिंग का वर्क शुरू होता है, practical file, I mean to say internship file बनाने का, उसमें हमारा तीसरा काम स्टार्ट होता है, हमें लिखनी है ten, let me write it for you, ten case studies. Okay, ten case studies लिखनी है, जिसमें कि आप ग्रुप case studies फाइव और individual case studies five, five five में डिवाइड कर लीजिए इसको, फाइव प्लस फाइव ग्रुप और फाइव इंडिविजुअल। रेशियो थोड़ा बदल भी सकते हैं, सिक्स प्लस टू भी कर सकते हैं, सेवन प्लस थ्री तक भी जा सकते हैं। आपसे जो जो काम ज़्यादा हो रहा हो, आपसे इंडिविजुअल ही ज़्यादा होंगी, ठीक है, तो इंडिविजुअल case studies आप ज़्यादा कर लीजिए, उससे कोई ऐसा खास फ़र्क नहीं पड़ता, बट ग्रुप में भी करनी चाहिए। अब पॉइंट ये है कि टेन case studies हम लिखें कैसे। तो ये जो मैंने आपको बताया ना कि जब आप internship कर रहे थे उस ड्यूरेशन में आपने जो अपने बारीक से नोट्स बनाए हैं, उस समय पर आप वहाँ के एम्प्लॉयज़ के बारे में, ये आप तब करेंगे जब आईओ में होंगे, आप जब क्लिनिकल में होंगे तो जितने पेशेंट्स आए उनके बारे में, राइट, जब आप काउंसलिंग में होंगे तो जितने आपके पास क्लाइंट्स आए उनके बारे में, आप हर एक के बारे में जो पॉइंटर्स बनाएंगे उसी की हेल्प से आप टेन case studies लिखेंगे। कई बार ऐसा होता है कि स्टूडेंट्स जाकर डायरेक्ट काउंसलिंग नहीं कर पाते हैं, डायरेक्ट internship नहीं प्रॉपर कर पाते हैं। ऐसे केस में वो क्या करते हैं, वो case studies जो भी उनके पास डेटा होता है उससे बना लेते हैं, या फिर वो case studies किसी तरीके से अरेंज भी कर लेते हैं। वो फिर एक सेकेंडरी मेथड हो गया, वो फिर शॉर्टकट ही मेथड हो गया, वो जो आप एक्चुअली में करना चाहते हैं। अ, किसी भी internship में आप चाहते हैं कि आपको बनी बनाई case studies मिल जाएँ और उसके बाद आप उन्हें लिख लें, but at least you should have an idea कि आपके organization में हुआ क्या है। आप ये भी कर सकते हैं, मैं समझ सकती हूँ कि जो लोग वर्किंग होते हैं उनको थोड़ा प्रॉब्लम होती है तो वो पूरा प्रोसेस नहीं भी कर पाते हैं, या हो सकता है उनके ही फैमिली मेम्बर हो, कोई क्लोज रिलेशन में हो जिसके organization में जाके उन्होंने शॉर्टकट में internship कर ली हो, तो ऐसे में case studies में थोड़ा प्रॉब्लम आती है। तो उसकी हेल्प के लिए आप ऑफकोर्स मुझे अप्रोच कर सकते हैं, there I will help you in writing the case studies, और उसके लिए uh, आप जो है वो कांटेक्ट कर सकते हैं, वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में सारे डिटेल्स दे ही रही हूँ। अब case studies बनने के बाद हमें कुछ Appendix लगाने होते हैं और उन्हें एक प्रॉपर ऑर्डर में अरेंज करना होता है पूरी फाइल को। हमारी फाइल में क्या-क्या होता है, कुछ सम Appendix, ये Appendix आपको कहाँ मिलेंगे, अगेन मैं आपको बता देती हूँ, ये सारे Appendix आपको मिलेंगे आपके जो हैंडबुक है उसमें, ठीक है। पर उनका ऑर्डर क्या रहेगा ये मैं आपको डिस्क्रिप्शन में बता ही रही हूँ। उसके साथ अटैच कर दीजिए प्लस टेन case studies. अब कुछ लोगों के आपको इसमें सिग्नेचर चाहिए होंगे, ठीक। वो दो लोग कौन-कौन होंगे, एक होंगे आपके agency supervisor, एक होंगे Academic Counselor, जो आपके इन case studies को रिव्यू करेंगे और उस पर अपने सिग्नेचर्स भी करेंगे। सर्टेन अपेंडिक्स पे करेंगे, हर केस स्टडी पे सिग्नेचर नहीं करेंगे। कुछ आपके अपेंडिक्स होंगे, इंडेक्स होंगे, उन चीज़ों पे अपने वो सिग्नेचर करेंगे, साइन करेंगे और उसके बाद ही आपकी जो internship है कंप्लीट हो पाएगी। इस internship को ले जाकर आपको सबमिट करना है रीजनल सेंटर पर। यस, नोट कर लीजिए कि स्टडी सेंटर पर जो internship रिपोर्ट होती है वो सबमिट नहीं होती है। स्टडी सेंटर पर आपके Academic Counselor होते हैं, उनसे आप साइन करवाते हैं। पहले आपको साइन कराने हैं अपने agency supervisor के, दूसरे साइन आपको कराने हैं Academic Counselor के, और तीसरे साइन आपको कराने नहीं है, सीधे लेके ही जमा करने चले जाना है, फाइनल सबमिट करने चले जाना है रीजनल सेंटर पर अपनी internship रिपोर्ट को लेकर। जब आप रिपोर्ट सबमिट कर देंगे, ऑफकोर्स मेक श्योर कि आपने उससे पहले एग्जामिनेशन फॉर्म फिल कर दिया हो उसका, ओके, आपने एग्जामिनेशन फॉर्म फिल कर दिया हो और, और आपने अपनी जो रिपोर्ट है वो सबमिट कर दी हो, तब आपको उसके लिए कॉल आएगा internship के वाइवा के लिए और आपसे पूछा जाएगा कि आपने पूरी internship में क्या किया, वो पूरी जर्नी आपको पता होनी चाहिए, केसेस अपने पता होने चाहिए कि उस internship में क्या क्या है। तो ये एक डिटेल्ड वीडियो था, मैंने पूरी कोशिश की है कि तीनों ब्रांचेस के बारे में, क्योंकि देखिए प्रोसेस तो सेम है बट थोड़ा सा organization का फ़र्क हो जाता है और एग्जैक्टली आपको इसमें करना क्या है। सो आई होप कि ये वीडियो आपको समझ में आया होगा और मैं ये भी श्योर हूँ कि अभी भी कोई डाउट्स रह गए होंगे आपके जो आप पूछना चाहते होंगे, तो प्लीज़ ज़रूर पूछिए उन डाउट्स को कमेंट्स बॉक्स में। डिस्क्रिप्शन में ज़रूर विजिट कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और मैं आपसे मिलूंगी आपकी किसी नई क्वेरी के साथ में। और ये बहुत रिक्वेस्टेड वीडियो था तो मुझे बनाना था and I hope you will be fine और अपना ध्यान रखिए। चलते चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चलन, टेक केयर, बाय बाय।